तो भाई हरियाणा हमारा हमेशा जिंदाबाद रहेगा और हमारा जय हिंद जय भारत भी हमेशा जिंदाबाद रहेगा।
जय हरियाणा।
और हम बेसिकली बात करें तो हम अपने देश के लिए, अपनी जनता के लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं।
हम भैया मतलब ऐसा सोचते हैं कि हम लोग जितना ग्राउंड से कनेक्टेड है ना, हो सकता है हमारी तरह और भी लोग कनेक्टेड हों, बट हमें लगता है कि हम जितना ग्राउंड से कनेक्टेड है ना, जो हमने खेत खलियान देखा है, हमने एक एक तो शहरों में बारिश आती है, एक गांव में बारिश आती है, तो शहर की बारिश का मज़ा लोग लेते हैं बालकनी से, लेकिन गांव की बारिश का लोग मज़ा लेते हैं खेतों में जाके।
बिल्कुल। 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 बिल्कुल।
तो उसका एक हमने ग्राउंड लेवल पे देखा हुई ये चीज़ें,
बिल्कुल। बोला जाए तो हमने गरीबी में मज़े लिए हैं, हमने रईसी के मज़े लिए हैं, हमने हर लेवल पे जाके मज़े लिए, हमने मिडिल क्लास के मज़े लिए हैं।
मज़े लिए हैं बिल्कुल। हम्म।
तो बात करें तो हमने कभी मतलब ऐसा नहीं हुआ कि हम एक लोअर लेवल तक ही रह गए या हम हायर लेवल पे पैदा हुए हायर लेवल के रह गए। हमने हर लेवल के मज़े ले लिए अपनी ज़िंदगी के, और हमें लगता है शायद हमारी औलादें नहीं ले पाएगी ये मज़े।
बिल्कुल। मुझे भी लगता है आपकी तो औलाद हो चुकी है। <laughs> मेरी नहीं हुई है, मेरी तो शादी नहीं हुई।
शादी, शादी, अगर शादी के ऊपर बात करें तो जनता के बहुत सवाल है शादी के ऊपर तो।
भाई शादी तो जब भगवान ने किस्मत में जब जिस टाइम लिखी है, जो लिखने वाला जिस दिन शादी लिखेगा उस दिन होगी भैया, वो भी भगवान ही जानता है।
हाँ, और किसके साथ होगी? कमेंट सेक्शन में बहुत नाम है मेरे पास पहले से ही।
हम तो भाई हम तो मोरे हैं,
बात करेंगे इस टॉपिक पे थोड़ी देर बाद।
करेंगे बिल्कुल करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है
तो अब हम बात करते हैं कि तुमने सक्सेस देखी, तुम यूट्यूब पे आए, तुमने यूट्यूब में आने के बाद तुम्हें अपनी पुरानी ज़िंदगी और आज की ज़िंदगी में क्या फ़र्क लगता है?
भैया। बहुत फ़र्क लगता है मुझे।
हम्म।
मुझे ये फ़र्क लगता है कि जब मैं कुछ करने जा रहा था अपनी ज़िंदगी में, जैसे मैंने ना एक इंस्टाग्राम पे या यूट्यूब पे बोलो कहीं भी इंटरनेट पे एक रील देखी थी कि हमारी कंट्री का ना एक <clears throat> ड्रॉबैक है, जहाँ पे लोग समझते हैं कि अगर कोई बंदा स्टार्टअप करने जा रहा है या कोई काम करने जा रहा है तो उसको ना खींचते हैं पकड़ के, अबे ये क्यों कर रहा है, ये कर ले वो कर ले, से, कुछ सेटलमेंट वाला काम कर ले जहाँ पच्चीस तीस हज़ार रुपये तुम कमा सके। बट वही चीज़ फ़ॉरेन में क्या होती है कि अगर कोई बंदा स्टार्टअप करने जाता है या कुछ काम करने जाता है, चाहे वो यूट्यूब हो गया या कुछ भी एक्स वाई जेड इंडस्ट्री का काम हो गया, तो उसको बंदे ये सोचते हैं कि वहाँ से क्या लेके निकलेगा, तो एक एक्सपीरियंस लेके निकलेगा। वो हमारे इंडिया में भी कल्चर नहीं है, ये एग्री करते हो आप भी?
बिल्कुल करता हूँ, क्योंकि हमारे इंडिया में एक ही कल्चर है, Government job.
हम Government job, but
पता नहीं क्यों लोग पागल हो रखे हैं, Government Job हमारी इंडिया में होंगी मुश्किल से दस हज़ार।
दस हज़ार
अरे उसके लिए अप्लाई करने वाले बैठे कम से कम एक करोड़ लोग।
बिल्कुल।
क्यों लोग पागल है मुझे समझ नहीं आ रहा। लोग अपनी स्किल्स पे, डेवलपमेंट पे ध्यान नहीं दे रहे, उन्हें Government Job में अपनी एज खपा देनी है तीस साल की उम्र तक। उसके बाद सोचते हैं अब क्या करें, भाई तीस साल का हो चुका है भाई, तो अब क्या कर लेगा।
अब हमारे नोन में, मेरे नोन में या आपके नोन में तीस साल के तीस बंदे होंगे जो आज भी ये कर रहे होंगे कि मैं फलाना पेपर की तैयारी कर रहा हूँ, मैं फलानी डिग्री विग्री करके ये कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ, बट उनका पर्सपेक्टिव ये रहता है कि भाई मेरे को ना एक अच्छा वो बनना है, एक अच्छे लेवल पे जाना है।
बिल्कुल होंगे।
लेकिन कितने निकल पाते होंगे उसमें से?
मुश्किल से एक दो,
तीस में से नहीं एक, मेरे तीस मिला लो, अपने तीस मिला लो, साठ मिला के भी एक निकल जाएगा मुश्किल से।
नहीं मेरे में तो दो तीन निकल चुके हैं वैसे।
हाँ,
<laughs> मेरे में तो दो तीन निकल चुके हैं, दो तीन शायद और निकल जाए। तो मेरी तो पाँच से दस परसेंट की एवरेज है, पाँच से दस परसेंट की एवरेज सक्सेस रेट है।
बट एक सक्सेस रेट देखा जाए, बट मेरा मतलब मैं आपने थोड़ा बताऊं, एक तो सक्सेस रेट को हम कभी डिफाइन ही नहीं कर सकते ना।
हम्म बिल्कुल सच है, हर पर्सन का अलग होता है।
सक्सेस रेट तो अगर अलग होता है सक्सेस रेट, अगर मैं अपना सक्सेस रेट देख के चलता तो मैं कभी मतलब इस इस तरीके से सोचा ही नहीं था कि सक्सेस रेट देख के चलूँ।
सच बात है,
अब सक्सेस रेट अगर लोगों को समझ आती तो मेरे ख्याल से यूपीएससी की तैयारी कोई करता ही नहीं, है ना।
सच बात है। किसी के परिवार में दस दस लोग यूपीएससी वाले हैं, किसी के में आज तक एक भी नहीं है, और तैयारी करने वाले हज़ारों पाएंगे।
हाँ, तो सक्सेस रेट अगर परिवार वाइज देखे जाए उन बंदों के हिसाब से तो उनकी सक्सेस रेट तो दस में से तीन बंदे यूपीएससी में है तो उनकी तो थर्टी परसेंट होगी।
बिल्कुल सच बात है।
पर अगर हम ऑल ओवर इंडिया देखे जाए तो वो पॉइंटों में आती है, पॉइंट जीरो पॉइंट कुछ परसेंट।
हम्म एग्री। तो तुमने बीटेक करने चले थे तुम, तो मैं बात करना चाहता हूँ स्कूलिंग कैसी थी तुम्हारी और स्कूलिंग से बीटेक तक का सफ़र कैसा था?
जी
क्योंकि आज तक तुमने कितने पॉडकास्ट दिए होंगे, शायद इस सफ़र पे कभी डिस्कशन नहीं हुआ होगा,
मैंने दे लिए तीन चार पॉडकास्ट में भी।
लेकिन कभी इस सफ़र पे डिस्कशन नहीं हुआ ना, तो आज इस सफ़र पे डिस्कशन करेंगे कि तुम पैदा हुए, पैदा होने से लेके हम आज बात करेंगे बीटेक तक का।
नहीं। हम्म
बीटेक के बाद हमारी यूट्यूब जर्नी स्टार्ट होती है, लेकिन बीटेक में एडमिशन तक का मुझे सफ़र बताओ कैसा था, क्या था, तुम कैसे थे, हर एक चीज़ बारीकी से बतानी है।
बिल्कुल।
हम इसे पार्ट्स में करेंगे पॉडकास्ट को रिलीज, कोई दिक्कत नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल आपको बारीकी से बताऊंगा बिल्कुल। मतलब जब से मेरे को होश, जिसको बोलते हैं ना कि बच्चे ने होश संभाल लिया, वहां से लेके आपको अपने बीटेक तक की सफर में बिल्कुल आपको बारीकी से बताऊंगा।
हम्म हम्म स्टार्टिंग से स्टार्ट करो, तुम खुद अपने मुंह से बताओ, मुझे तो सब पता है।
पूछो आपको क्या पूछना है। <laughs> तो देखो भाई, जो मेरे को मतलब होश था तो मम्मी ने मेरे को तीन साल की उम्र में एक स्कूल में डाला था, जो गांव में एक स्कूल था जिसको प्ले स्कूल आज के टाइम पे बोलते हैं, उस टाइम पे वो प्ले स्कूल नहीं हुआ करता था, एक नॉर्मली होता था कि बच्चे को स्कूल में डाल दिया, आंगनवाड़ी से थोड़ा ऊपर बोल सकते हो आप, एक प्राइवेट स्कूल, प्राइवेट स्कूल।
आंगनवाड़ी प्राइवेट स्कूल था, ओके ठीक है।
तो मम्मी का, मेरे मम्मी का एक ही मोटिव था कि हमारे आस पड़ोस में प्राइवेट स्कूल में बच्चे नहीं जाते थे। हमारे आस आस पड़ोस में, हमारे गांव में एक ही रीत होती थी कि बच्चों को बस पढ़ाई को उनकी सेकेंडरी रखा जाता था कि बच्चा पढ़ रहा है सरकारी में डाल दो, हमें उनकी पढ़ाई से कोई मतलब नहीं, वो अपने आप कुछ करेगा। एक माँ बाप का ना एक मेंटल वो रहता था कि <clears throat> कुछ करना है तो कर लेगा, फलाना फार्म भर देगा, ये कर लेगा, वो कर लेगा, ऐसा कुछ रहता था। मेरे मम्मी मेरे पापा का एक ही वो था कि हमारे बच्चे को एजुकेशन अच्छी मिलनी चाहिए। अब जितनी उनकी इनकम थी या जितनी उनकी इकोनॉमिकली वो स्ट्रॉन्ग थे, उस अकॉर्डिंग उन्होंने मेरे को जितना वो बेस्ट कर सकते थे उन्होंने मेरे को दिया। हमारे गांव से मतलब होता नहीं कि एक गांव में भी कुछ लिमिटेड लोग होते हैं जो अच्छे स्कूल में पढ़ पाते हैं, या जैसे मैंने आपको बताया कि बस की फैसिलिटी होती है, तो मेरे पास बस की फैसिलिटी, अच्छे स्कूल की, एक प्राइवेट स्कूल की फैसिलिटी स्टार्टिंग से थी, क्योंकि उस टाइम पे गवर्नमेंट स्कूल आपको ही पता है बदतर होते थे बिल्कुल।
हम्म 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 हम्म।